मोदी सरकार और पश्चिम बंगाल सरकार के बीच अक्सर अनबन की खबरें आती रहती हैं। पिछले कई दिनों से तो सूबे की सीएम ममता बनर्जी मोदी सरकार को लगातार आंख दिखा रही हैं। वहीं अब केंद्र सरकार ने एक ऐसा फैसला लिया है जिसके बाद दोनों में तनातनी फिर बढ़ सकती है। तो क्या है पूरा मामला, आइए देखते हैं। नया साल आते ही गणतंत्र दिवस की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। राज्यों मंत्रालयों की तरफ से गणतंत्र दिवस की परेड के लिए झांकी तैयार की जाती है ताकि राजपथ पर राज्यों की संस्कृति और मंत्रालयों की योजना बताई जा सके, जिसके लिए इस बार केंद्र सरकार के पास कुल छप्पन प्रपोजल भेजे गए थे। इनमें पश्चिम बंगाल की सरकार का प्रपोजल भी शामिल था, लेकिन केंद्र सरकार ने बंगाल की झांकी के प्रपोजल को ठुकरा दिया। बताया जा रहा है कि इस साल होने वाली परेड में कुल बाईस झांकियां दिखाई जाएंगी। इनमें सोलह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश और छह केंद्रीय मंत्रालयों की तरफ से होंगी। कहा जा रहा है कि मंत्रालय कमेटी की तरफ से पश्चिम बंगाल की सरकार के प्रपोजल को रद्द किया गया। सूत्रों के मुताबिक बंगाल की सरकार की ओर से झांकी का जो प्रपोजल था उसे दूसरी बैठक के बाद आगे नहीं ले जाया गया। ये फैसला एक्सपर्ट कमेटी ने लिया था। आपको बता दें कि गणतंत्र दिवस की परेड में जो झांकियां शामिल होती हैं उनका चयन एक लंबी प्रक्रिया के बाद होता है। इसमें रक्षा मंत्रालय की तरफ से राज्यों और मंत्रालयों से प्रपोजल मांगे जाते हैं, जिसके बाद एक्सपर्ट कमेटी की ओर से कई दौर की मीटिंग के बाद झांकी पर फैसला लिया जाता है। कमेटी ने कहा है कि जो प्रक्रिया दो हज़ार बीस में लागू की जा रही है उसी के तहत दो हज़ार उन्नीस में भी बंगाल की झांकी को मंजूरी मिली थी। ऐसे में इस बार बंगाल की झांकी को रद्द कर दिया गया है। गौरतलब है कि कई मुद्दों पर बंगाल सरकार और केंद्र सरकार के बीच अनबन की स्थिति बनी रहती है। ऐसे में ये मुद्दा एक बार फिर दोनों के बीच नई बहस छेड़ सकता है। DBLIVE की रिपोर्ट।